के बहराइच के बाद मध्य प्रदेश के खंडवा में भी भेड़िए का आतंक देखने को मिला। यहां मलगांव में आधी रात के बाद भेड़िए ने 5 लोगों पर हमला बोल दिया। आधी रात के बाद हुए हमले के बाद लोगों ने भेड़िए को पकड़ लिया। वहीं हमले में घायल लोगों को अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती करवाया गया है। इधर मुरैना में व्यापारी से 8.5 लाख रुपए की लूट हुई है। बाइक सवार 3 बदमाशों ने व्यापारी को लूट लिया। सीसीटीवी कैमरे में ये पूरी घटना रिकॉर्ड हुई है। व्यापारी से मारपीट की गई, रुपयों से भरा बैग लूटकर ये सभी फरार हो गए। पराग ऑयल मिल के सामने ये पूरी घटना सामने आई, ये पूरी लूट की घटना सामने आई है। कोतवाली थाना क्षेत्र में व्यापारी से लूटपाट की ये तस्वीरें भी इस वक्त आप देख रहे हैं। बाइक सवार बदमाश आते हैं, टक्कर मारते हैं, व्यापारी अपने वाहन समेत गिर जाता है और फिर जो बैग है उसे छीन कर ये फरार हो जाते हैं। इस पूरी घटना का हालांकि व्यापारी पकड़ने की कोशिश भी कर रहा है, लेकिन तब तक ये भाग जाते हैं। और बलौदा बाजार में बदमाश बेखौफ हैं। बाइक सवार बदमाशों ने देवरीडीह तिराहे के पास बंदूक की नोक पर जूलर्स के साथ लूटपाट की। बदमाश 4 लाख रुपए के सोने चांदी के जेवरात से भरा बैग लूटकर फरार हो गए। इन्होंने हवाई फायर भी किए। दुकानदार अपनी दुकान बंद करके घर लौट रहा था, उसी दौरान ये घटना अंजाम दी गई, लूट अंजाम दी गई, घटना कारित की गई। इधर अंबिकापुर में 3 महीने से लापता मजदूर की लाश मिली है। जमीन में तकरीबन 15 फीट नीचे लाश को दफन किया गया था। नल जल योजना की पानी टंकी के नीचे लाश मिली है। बेलजोरा गांव से 7 जून को ये लापता हुआ था। कमलेश्वर थाने के लोरैना गांव का ये पूरा मामला है। पेंड्रा में एक बुजुर्ग महिला ने अनोखे अंदाज में थाने में शिकायत की। महिला कटे पेड़ की डाल लेकर, शाखा लेकर थाने पहुंच गई। महिला ने कहा कि बाहर से गांव में कब्जा करने रहने वाले लोगों ने मेरा पेड़ काट दिया है। महिला ने बताया कि 12 साल से इस पेड़ को मैंने एक बच्चे की तरह पाला और अब जब ये घटना हुई तो ये डाल लेकर महिला थाने पहुंच गई। काफी देर तक वो यहाँ घूमती रही।
पेंगा थाना है।
ए मोर पेड़ पौधा काट दे है, तेखर ले जानकारी दे लाए हूँ।
का पेड़ है?
है महुआ पेड़ काट दे, सगली बांस ला काट दे।
कौन काटे? कौन काटे?
ए नथुक बेटा। कौन ला कहूँ, वही जाके काटे है। हमार घर दूरा रोड टाटा है, देखिया कि सही आए कि लबारी आए, तुम देख ली है भाई जाके। हैं
तो बाड़ी में लगाए रहा कि कहाँ?
बाड़ी में लगा रहे हैं।
बेंगलुरु में ऑटो ड्राइवर ने दो लड़कियों के साथ बदसलूकी की। इस घटना का वीडियो भी सामने आया है। दरअसल लड़कियों ने ऑटो बुक किया था, लेकिन बाद में राइड कैंसिल कर दी गई। इसकी वजह से ऑटो चालक गुस्से में आ गया और इतना गुस्से में आया कि उसने थप्पड़ मार दिया।
गलती से कैसा होता है गलती?
आप चिल्लाइए मत और गाली मत दीजिए, ठीक है? ये फालतू चीजें मत बोलिए मुझे।
और क्या करती है?
आपका फोन नंबर है, आपका गाड़ी नंबर है, हम कंप्लेन कर देंगे, हम कंप्लेन कर देंगे। आपने थप्पड़ क्यों मारा मुझे?
कंप्लेन करो। आज क्या स्टेशन क्या स्टेशन क्या स्टेशन क्या
थप्पड़ क्यों मारा मुझे? थप्पड़ क्यों मारा मुझे? कौन होते हो आप थप्पड़ मारने वाले? आपका फोन नंबर है, आपका गाड़ी नंबर है, हम कंप्लेन कर देंगे, कंप्लेन कर देंगे।
सड़क पर हंगामा मचा हुआ है। एक ऑटो ड्राइवर बुरी तरह आग बबूला है।
गलती से कैसा होता है गलती?
आप हरास कर रहे हो, आप हरास कर रहे हो, आप चिल्ला क्यों रहे हो? आप चिल्ला क्यों रहे हो?
नहीं, गलती कैसे होता है?
आपका फोन नंबर है, आपका गाड़ी नंबर है, हम कंप्लेन कर देंगे, हम कंप्लेन कर देंगे।
वो ऑटो पर बैठी लड़कियों से बदसलूकी पर उतर आया। हाईटेक सिटी बेंगलुरु से ये हैरान करने वाली घटना सामने आई, जहां एक ऑटो ड्राइवर ने दो लड़कियों से अभद्रता कर दी।
क्या हो गया तो कर दिया। आप कैंसिल नहीं करते कभी हम लोग का राइड?
हाँ, मैं क्या किया?
आप लोग नहीं करते कभी कैंसिल?
कैंसिल किया है ना।
तो हमारी क्या गलती हो गया दो तो?
हाँ, और क्या हो गया? रुक, आज चल पुलिस स्टेशन को, बाद में बात करेंगे।
मैं क्यों जाऊं?
हाँ,
मेरी मर्जी, मेरे को जाना होगा मैं जाऊंगी, मेरे को नहीं जाना होगा नहीं जाऊंगी। मैं अलग पुलिस स्टेशन जाऊंगी, मैं आपके साथ क्यों जाऊं?
आ जाओ आ जाओ।
आपका फोन नंबर है, आपका गाड़ी नंबर है, हम कंप्लेन कर देंगे। आप कैंसिल नहीं करते कभी हम लोग का राइड?
दरअसल दो लड़कियों ने ऑटो बुक किया था, लेकिन बाद में उन्होंने किसी वजह से राइड को कैंसिल कर दिया। जिस जगह पर ऑटो चालक को बुलाया गया था वो वहां पहुंच गया। लड़कियां दूसरी ऑटो में बैठ गई थी। इसके बाद तो उसने अपना आपा पूरी तरह खो दिया।
हम कंप्लेन कर देंगे,
राइड कैंसिल होने पर ऑटो ड्राइवर बुरी तरह भड़क गया। वो दूसरे ऑटो में बैठी लड़कियों से झगड़ा करने लगा, उन पर जोर से चिल्लाने लगा। लड़कियों ने उससे पुलिस में शिकायत करने की बात कही तो ऑटो ड्राइवर ज्यादा आक्रोश में भर गया। इसके बाद तो वो लड़की से फोन भी छीनने लगा। आरोप है कि इस दौरान लड़की को थप्पड़ भी लग गया।
हम कंप्लेन कर देंगे। आप हरास कर रहे हो, आप हरास कर रहे हो, आप चिल्ला क्यों रहे हो?
गलती से कैसा होता है गलती?
आप चिल्ला क्यों रहे हो?
नहीं, गलती कैसे होता है बोलो।
आप चिल्ला क्यों रहे हो?
हाँ, तेरे बाप देते हैं क्या गैस?
यहीं पे था भैया, 1 मिनट दूर ही था आपका ऑटो।
हाँ,
आप चिल्लाइए मत और गाली मत दीजिए, ठीक है? ये फालतू चीजें मत बोलिए मुझे।
और क्या करती है? और क्या करती है?
मैं पुलिस के पास जाऊंगी।
हाँ, आ जाओ, चल पुलिस का पास चल।
बात संभलने की जगह बिगड़ती चली गई। वहां पर मौजूद लोग भी उसे समझाने की कोशिश करने लगे, लेकिन उसके ऊपर तो असर ही नहीं हुआ। बाद में लड़की ने उससे थप्पड़ मारने की वजह भी पूछी, लेकिन उसका पारा सातवें आसमान पर था।
आप चिल्लाइए मत और गाली मत दीजिए, ठीक है? ये फालतू चीजें मत बोलिए मुझे।
और क्या करती है?
आप हरास कर रहे हो, आप हरास कर रहे हो, आप चिल्ला क्यों रहे हो?
गलती गलती से कैसा होता है गलती?
आप चिल्ला क्यों रहे हो?
नहीं, गलती कैसे होता है बोलो।
आप चिल्ला क्यों रहे हो?
हाँ, तेरे बाप देते हैं क्या गैस?
यहीं पे था भैया, 1 मिनट दूर ही था आपका ऑटो।
हाँ,
आप चिल्लाइए मत और गाली मत दीजिए, ठीक है? ये फालतू चीजें मत बोलिए मुझे।
और क्या करती है? और क्या करती है?
मैं पुलिस के पास जाऊंगी।
हाँ, आ जाओ, चल पुलिस का पास चल।
क्या हो गया तो कर दिया। आप कैंसिल नहीं करते कभी हम लोग का राइड?
हाँ, मैं क्या किया?
आप लोग नहीं करते कभी कैंसिल?
कैंसिल किया है ना?
तो हमारी क्या गलती हो गया दो तो
हाँ, और क्या हो गया? रुक, आज चल पुलिस स्टेशन को, बाद में बात करेंगे।
मैं क्यों जाऊं?
हाँ,
मेरी मर्जी, मेरे को जाना होगा मैं जाऊंगी, मेरे को नहीं जाना होगा नहीं जाऊंगी। मैं अलग पुलिस स्टेशन जाऊंगी, मैं आपके साथ क्यों जाऊं?
आ जाओ आ जाओ।
आपका फोन नंबर है, आपका गाड़ी नंबर है, हम कंप्लेन कर देंगे।
ಕೈ ಇಡ್ದೋರು.
ನಾವ್ ಅಲ್ಲಿಂದ ನೋಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ.
ಆಯ್ತು ಬನ್ನಿ, ಆಯ್ತು ಬನ್ನಿ, ಸ್ಟೇಷನ್ ಕರ್ಬರ್ಬೇಕು. ನಡ್ರಿ, ಸ್ಟೇಷನ್ ನಡ್ರಿ.
क्यों जाऊं? नहीं जाना मुझे स्टेशन।
ನಡೆ ನಡೆ, अभी स्टेशन को जाना। क्या कंप्लेंट करो।
आपने थप्पड़ क्यों मारा मुझे?
आज क्या स्टेशन के स्टेशन के क्या स्टेशन के क्या?
थप्पड़ क्यों मारा मुझे? थप्पड़ क्यों मारा मुझे? कौन होते हो आप थप्पड़ मारने वाले?
आ जाओ आ जाओ, अब ಹೆಂಗ್ ಹೋಗ್ಬಿಡ್ತಾರೆ ನೋಡ್ಬಿಟ್ಟು.
मैं आपसे आप आप करके बात कर रही हूँ। आपका फोन नंबर है, आपका गाड़ी नंबर है, हम कंप्लेन कर देंगे, हम कंप्लेन कर देंगे।
इस दौरान घटना का वीडियो लड़की की दोस्त ने बना लिया। बाद में लड़की ने सोशल मीडिया पर ऑनलाइन ऐप को टैग करते हुए इस घटना की शिकायत की और वो वीडियो भी पोस्ट कर दिया। कहा सुनी और बदसलूकी का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद पुलिस ने संज्ञान लेते हुए ऑटो चालक आर मुथुराज को अरेस्ट कर लिया। Bureau report, news 18।
ಆಯ್ತು ಬನ್ನಿ, ಸ್ಟೇಷನ್ ಕರ್ಬರ್ಬೇಕು.
और कांग्रेस में शामिल हुई विनेश फोगाट। बजरंग पूनिया ने भी कांग्रेस की सदस्यता ले ली है। इससे पहले इस तरह की जानकारी आने लगी थी। जैसे ही राहुल गांधी के साथ इन दोनों का फोटो आया, ये तय लगभग लगभग तय माना जा रहा था कि विनेश फोगाट चुनावी मैदान में कांग्रेस की तरफ से नजर आ सकती हैं। और अब आखिरकार ये बड़ा अपडेट कि विनेश फोगाट, बजरंग पूनिया दोनों ने कांग्रेस की सदस्यता ले ली है। ओलंपियन विनेश फोगाट ने भारतीय रेलवे की नौकरी से इस्तीफा दिया और लिखा, भारतीय रेलवे की सेवा मेरे जीवन का एक यादगार और गौरवपूर्ण समय रहा।
To Congress.
Haryana.
Vinesh ji, hailing a family from wrestlers, when she was 9 years old, her father was shot dead in front of the house of a relative.
तो इस तरह की बातें आई कि वो मैदान में नजर आ सकती हैं, बजरंग पूनिया सपोर्ट करेंगे, ये बातें अभी कही जा रही हैं। 3 ऑप्शन विनेश फोगाट को दिए गए, 3 सीटें ऐसी हैं जहां से उनको चुनाव लड़ने के ऑप्शन दिए गए हैं, लेकिन अभी इसको पुष्ट तौर पर नहीं कहा जा रहा। कांग्रेस में आखिरकार शामिल हुई विनेश फोगाट।